हेलो बच्चों, इसके बिना ना होगा तो आखिर मैं किसके बिना ना होगा की बात कर रहा हूं, अभी आपको बताऊंगा। और Arvind सर का Zabardast Support, जिससे आपको आपके SELECTION के चांसेस में बहुत ज्यादा बढ़ोतरी होगी, ये आप भी जानते हैं। और मैं आपको Zabardast Support करने वाला हूं अगले कुछ दिनों के भीतर, मतलब चालू हो जाएगा सपोर्ट, जिसका फायदा लेकर आपका कॉन्फिडेंस भी बढ़ेगा और SELECTION के चांसेस बहुत ज्यादा ब्राइट हो जाएंगे। अभी मैं बात करूंगा। तो अगर आप NEET की तैयारी कर रहे हैं, जो कि आप कर ही रहे होंगे, तो NEET फिजिक्स के लिए आसान भाषा में फिजिक्स सीखने के लिए और NEET में 150 प्लस आसानी से स्कोर करने के लिए Arvind Academy NEET YouTube channel को Subscribe करना मत भूलिएगा। देखिए, आप में से ना कई बच्चों का जो अभी हालत है ना, वो कुछ ऐसी है। मैंने एक एग्जांपल ले लिया, एक बच्चे का कमेंट था, बच्ची का कमेंट था, ये दिखा भी चुका हूं मैं आपको। देखिए क्या लिख रही है कि सर बहुत डर लग रहा है, कैसे पेपर, कैसा पेपर आएगा, 25 लाख बच्चे हैं, कैसे प्रिपरेशन करें। बिल्कुल ठीक बात है, और इस समय ये एक एग्जाम्पल है, लेकिन 99% बच्चों की हालत यही होगी कि आपको डर बहुत लग रहा होगा। इस डर से ये अगर आप सोचें कि ये डर ना लगे तो ये डर और लगेगा आपको। अभी करना यह है कि एग्जामिनेशन के लिए जो पढ़ाई, जो स्ट्रैटेजी, जो तरीका, जो मटेरियल, जो कंटेंट आपको पढ़ना है, वही आपको इस डर से निकाल सकता है। क्योंकि पढ़ेंगे जब तो आपको सोचने का जो ओवर थिंकिंग आप बोलते हैं वो करने का समय नहीं मिलेगा और आप अपने लक्ष्य की तरफ बढ़ते चले जाएंगे। आपको ये मालूम है जो मैं ये बात कर रहा था कि इसके बिना नहीं होगा, मैं किसके बिना नहीं होगा, आप बहुत अच्छी तरह जानते हैं कि इसके बिना आपका SELECTION बहुत मुश्किल हो जाता है। Previous Year Questions, जो NEET में Previous Year Questions आए हैं उनको लगाना अत्यंत आवश्यक है। और ये रहे चैप्टर वाइज PYQs। तो चैप्टर वाइज PYQs आपके लगे होने चाहिए, क्योंकि NEET में बहुत बार तो क्वेश्चन रिपीट भी हो जाते हैं और आते इसी टाइप के हैं। तो अगर किसी बच्चे ने, मैं फिजिक्स की स्पेशली बात कर रहा हूं क्योंकि मैं फिजिक्स का एजुकेटर हूं या टीचर हूं, जो भी बोलिए आपको, क्योंकि फिजिक्स में अधिकतर बच्चों की, जितने बच्चे आपको मिलेंगे निन्यानबे परसेंट, नाइन्टी नाइन परसेंट बच्चे फिजिक्स में यहां तक कमेंट करने किसी तरह 100 मिल जाए बहुत है। अगर आप 100 मिलने पे लटके रहेंगे तो SELECTION तो 650 का अगर टारगेट नहीं है तो गवर्नमेंट कॉलेज कैसे ले पाएंगे। इसमें यह बहुत मदद कर देगा आपको चैप्टर वाइज PYQ। चैप्टर वाइज PYQs आपके चांसेस को बहुत बढ़ा देगा कि फिजिक्स में शानदार नंबर ला सके। और बेटा इसमें देखिए, कई बच्चे पूछते हैं कि कितने साल के PYQs हम लगाएं, तो आपको NEET के लिए कम से कम 10 साल के PYQs जरूर लगाने चाहिए, चाहे वो जिस तरीके से भी आए हो, सरल हो, डिफिकल्ट हो, जैसे भी हो, लगा मारिए बिल्कुल। तो मैं यहां आपको सजेस्ट करूंगा 2013 से लेकर 2023 तक के चैप्टर वाइज PYQs जो आप लगाकर बहुत उम्दा प्रदर्शन कर सकते हैं, और लगाना ही होगा तभी बात बनेगी।
मैं आपके लिए लेके आ रहा हूं JEE PYQs, chapter wise PYQs, जो कि 2013 से 2023 यानी 10 साल में जो भी क्वेश्चन आए हैं अकॉर्डिंग टू लेटेस्ट सिलेबस आपके, वो सारे क्वेश्चन मैं आपको करवाऊंगा। और उसकी लैंग्वेज क्या रहेगी? Super easy explanation. मुझे मालूम है कि फिजिक्स में बहुत बच्चों का हालात टाइट है, इसलिए आपको जो एक्सप्लेनेशन मिलने वाला है वो जीरो टू हीरो मिलने वाला है। यानी आपको ज्यादा नहीं आता तो भी चिंता की आवश्यकता नहीं है। मैं पूरी कोशिश करूंगा कि आप कहीं से लिंक में डिलिंक ना हो जाए, कनेक्शन हमारा और आपका बना रहे, स्टे कनेक्टेड रहिए। तो सुपर इजी एक्सप्लेनेशन के साथ चैप्टर वाइज पीवाईक्यूज हो रहे हैं लॉन्च आपके लिए शानदार वीडियो के साथ में। और एक चीज मैं आपको बताना चाहूंगा कि ये जो वीडियो की मैक्सिमम लेंथ होगी 2 घंटे अप्रॉक्स होगी। इस बाकी क्वेश्चन कम रहे तो कम होगी, लेकिन बड़े से बड़े वीडियो को भी मैं कोशिश करूंगा कि ये 2 घंटे के आसपास ही रहें। ये सारे रहेंगे शार्प वीडियो। क्यों शार्प रहेंगे? क्योंकि इसके लिए मैं बहुत होमवर्क करूंगा, कर रहा हूं और रिकॉर्ड भी कर रहा हूं, जिससे आपका टाइम वेस्ट ना हो। लंबे लंबे वीडियो 4-4 5-5 घंटे के वीडियो आप देखेंगे पीवाईक्यूज में 10 साल की जो लगवा रहे हैं, तो आपका केवल और केवल टाइम वेस्टिंग है। या कोई ऐसा लगवा रहा है कि 2 घंटे में 5 6 7 सवाल लगवा रहा है, तो वो भी टाइम वेस्टिंग है। यानी आपका अगर 2 घंटे या 1.5 घंटे लग रहा है तो उसमें क्वेश्चंस लगने चाहिए जितने भी आए हैं 10 सालों में। ऐसा ना हो कि 10 साल का लगवा रहे हैं तो 5 घंटे तक लगवाते चले गए, वरना 2 घंटे पकड़ा हमने तो 5-7 क्वेश्चन करके छुट्टी कर दी ना। Arvind सर का जो वीडियो की क्वालिटी होगी वो टॉप नॉच होगी, जिसे मैं बोल रहा हूं शार्प वीडियोस, क्योंकि इस पे मेरा होमवर्क रहता है। मैं ये चाहता हूं कि आप तक ये वीडियो पहुंचे तो एकदम खरा सोना पहुंचे, खरा सोना पहुंचे। तो उसके लिए देखिए पीवाईक्यूज आपको मिलेंगे 2013 से 23 तक 10 इयर्स के। ये मैंने एक थंबनेल लगा दिया है जो आपको कल शाम को 7 बजे का प्रीमियर लगा हुआ मिलेगा। ये देखिए चैप्टर वाइज पीवाईक्यूज 2013 से 23 तक 10 years electric charges and fields, यानी हम लोग शुरू करेंगे पहले क्लास ट्वेल्थ फिजिक्स करेंगे। मैंने सर्वे भी आपसे करवाया था, अधिकतर बच्चों ने यही 78% जहां तक बच्चों ने बोला था कि मुझे ट्वेल्थ का पहले करवा दीजिए। पहले क्लास ट्वेल्थ फिजिक्स हम पूरी कंप्लीट करेंगे, उसके बाद क्लास इलेवेंथ फिजिक्स भी कंप्लीट करेंगे, चिंता मत करिएगा, पूरा कंप्लीट करेंगे, जिससे आपको ट्रेमेंडस मदद मिल जाए यहां पर। और 28 days, 28 videos and complete physics class twelfth and eleventh. ये पीवाईक्यूज आपके लिए, आपके कॉन्फिडेंस को इतना बढ़िया, क्योंकि मेरा जो एक्सप्लेनेशन है ईश्वर की कृपा से और मैं जो मेहनत करता हूं आपको मजा आ जाने वाला है। ऐसा एक्सप्लेनेशन आपको कहीं जल्दी नहीं मिलेगा। जो फीस भी आपने दी होगी, हाँ याद आ गया, आपने ऑफलाइन सेंटर में कहीं आप जा रहे होंगे फीस दे रहे होंगे, ऑनलाइन कहीं आपने एडमिशन लिया होगा फीस दे रहे होंगे, वहां भी ऐसे पीवाईक्यूज का एक्सप्लेनेशन आपको नहीं मिलेगा।
आप इससे कंपेयर कर लीजिएगा। लोग कहते नहीं कंपेयर, मैं कह रहा हूं कंपेयर कर लीजिएगा, आपको लगेगा क्या मस्त समझाया है Arvind सर ने, बिल्कुल कॉन्फिडेंस बढ़ गया। तो जबरदस्त तरीके से फॉलो कीजिए। ये चैलेंज आपको एक्सेप्टेड है, 28 दिन 28 वीडियो। क्या आप ये करने को तैयार हैं? अगर आपको ये चैलेंज एक्सेप्टेड है तो कमेंट सेक्शन में लिखिए सर चैलेंज एक्सेप्टेड, छोड़ना नहीं है, अभी समय है, मैं छोड़ूंगा नहीं, सिलेक्शन लेके ही छोड़ूंगा। तो आपके लिए मैं भी लगा हूं और आप भी चैलेंज एक्सेप्ट कीजिए और लिखिए कमेंट सेक्शन में चैलेंज एक्सेप्टेड। और आपके लिए मैंने ऑल वीडियो लाइब्रेरी बनाई है, यानी किसी भी टॉपिक पर आपको कंफ्यूजन अगर फिजिक्स में है, क्लास 11th में, क्लास 12th में, पूरे सिलेबस में किसी टॉपिक पे कंफ्यूजन है, तुरंत within a second, within five seconds और ten seconds you can go to that topic and watch the video and clear everything. यानी हमारे जो वीडियो हैं जो मैं आपके लिए बना रहा हूं वो शार्प हैं, कम समय में सारी बात। जैसे आपको ये लगा कि logic gate sir, logic gate से एक क्वेश्चन आएगा, अब मैं इसको जल्दी से सीख लेता हूं, तो सारी बात लॉजिक गेट की कम समय में कैसे जाएंगे, तो आप ऑल वीडियो लाइब्रेरी पे चले जाइए। मैं बताता हूं कैसे, ये तो क्लिक नहीं होगा क्योंकि एनोटेशन है, मैं अभी बताऊंगा कहां से जाना है। ये देखिए, मैं ऑल वीडियो लाइब्रेरी आपके सामने खुली हुई है, ये ऑल वीडियो लाइब्रेरी है और मैं इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेता हूं जिससे थोड़ा और अच्छा आपको दिखाई पड़ जाए। ये देखिए ऑल वीडियो लाइब्रेरी है। मैं पहले दिखाता हूं कि अगर आपको लॉजिक गेट्स पे जाना है तो दिख जाना कहां है। ये टैब देखिए NEET क्लास ट्वेल्थ, क्योंकि लॉजिक गेट है सेमीकंडक्टर के अंदर, ट्वेल्थ क्लास में, ट्वेल्थ में आ गए। और इसको देखिए ऐसे स्क्रॉल कर दिए, चैप्टर है और चैप्टर के टॉपिक है। ऐसे देखिए लास्ट चैप्टर में जाएंगे, मैं यहां पर लास्ट चैप्टर में लेके आता हूं आपको। ये देखिए सेमीकंडक्टर, ये लॉजिक गेट्स आ गया। टोटल पूरी फिजिक्स ट्वेल्थ की 55 वीडियो में खत्म है। ये आप यहां पे ऐसे क्लिक कर दीजिए बेटा, ये देखिए लॉजिक गेट्स खुला। अब ये दोबारा क्लिक करने पे ऐसे नहीं आता है, तो मैं इसको पहले खोलता हूं, एक बार कोशिश करूंगा। ये देखिए खुला और मैंने इसको क्लिक कर दिया। आप सीधे लॉजिक गेट के वीडियो पे चले गए, देखिए चालू हो गया। 1 घंटे 38 मिनट का वीडियो है और एक, एक घंटे 38 मिनट के वीडियो में आपको सब कुछ मिल जाने वाला है, एवरीथिंग। या एवरीथिंग का मतलब समझते हैं, बूलियन अलजेब्रा भी बिल्कुल सरल लैंग्वेज में, लॉजिक गेट पूरा, बाइनरी से डेसिमल, डेसिमल से बाइनरी नंबर, वो भी कहीं कुछ छोड़ा नहीं है, एवरीथिंग मतलब एवरीथिंग। इस तरह से इस वीडियो लाइब्रेरी का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। यहां देखिए इसी में मैंने क्या किया है, यहां पर अगर आप देखें, मैं इसको दिखा रहा हूं, काफी एक्साइटमेंट रहता है इसको क्योंकि बड़ी मेहनत से बनाई है। यहां देखिए पीवाईक्यूज के भी मैं यहां पर चैप्टर का नाम और लिंक पेस्ट करता चला जाऊंगा, जिसे आप यहां पर क्लिक करके आसानी से क्लिक करके ये वीडियो देख सके, यानी भटकना ना पड़े। इस ऑल वीडियो लाइब्रेरी का यानी पूरी फिजिक्स को आपके हाथ में ला दिया है, पूरी फिजिक्स को मोबाइल में समेट दिया है, तुरंत ऑर्गेनाइज करके आप देख सकते हैं। चलिए वापस आता हूं इस ऑल वीडियो लाइब्रेरी पर आप पहुंचेंगे कैसे, इस पे आते हैं। तो इसके लिए कुछ नहीं करना, याद भी नहीं रखना, Arvind Academy NEET, ये देखिए चैनल का नाम दिख रहा है, आप at the rate Arvind NEET डालेंगे अगर यूट्यूब पर तो आप इसी चैनल पे चले जाएंगे, Arvind NEET at the rate unique handle. तो at the Arvind academy NEET पे जाइए, ये देखिए यहां पर ये लिंक लगा हुआ है, इस लिंक को आप क्लिक कर दीजिए, ऐसे खुलेगा। ऑल वीडियो लाइब्रेरी को आप क्लिक करेंगे तो इसी ऑल वीडियो लाइब्रेरी जिसको मैंने आपको दिखाया था लाइव, उस पर आप पहुंच जाएंगे कि पूरे फिजिक्स में 11th में 12th में कोई भी टॉपिक आपको कंफ्यूज करे तुरंत जाइए देख लीजिए वीडियो। इतना ज्यादा ऑर्गेनाइज मैंने कर दिया आपके लिए। साथ में पीवाईक्यूज के भी चैप्टर्स के लिंक्स वहां मिल जाएंगे, कहीं नहीं भटकना आपको, बिल्कुल एकदम मैप दे दिया है बढ़िया पढ़ाई के लिए। तो आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं अरविंद एकेडमी। और हाँ, Arvind academy NEET YouTube channel को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि आप सब्सक्राइब करते हैं, अच्छे कमेंट करते हैं, लिखते हैं कि बड़ा मदद मिली, तो मुझे बहुत सेटिस्फैक्शन मिलता है कि मैं जो मेहनत कर रहा हूं आपके लिए राइट डायरेक्शन में। क्योंकि हमारे पास, मेरे पास या और भी जो लोग हैं उनके पास ये जानने का तरीका क्या, आपके कमेंट पढ़ सकते हैं, आपके लाइक्स देख सकते हैं, यही सब है, और कोई तरीका नहीं है कि हम ये जान पाएं कि आपको वीडियो कैसा पसंद आ रहा है। तो आपका लाइक कमेंट यही देखकर हम समझ सकते हैं, तो उसको जरूर करिए। और ये Arvind academy NEET Telegram channel है, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, क्लिक करके ज्वाइन कर लीजिए, यहां पर आपको सारे अपडेट मिलते रहेंगे। और हाँ, चैलेंज एक्सेप्टेड की नॉट कमेंट सेक्शन में मेंशन कीजिएगा। कल से खेल शुरू हो जाता है। Thank you very much, wish you all the best.